जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पे स्वागत है। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में तीन सबसे महत्वपूर्ण अपडेट सामने आ रही है। तो जो वीडियो की पहली अपडेट है वो जेट इंजन को लेकर आ रही है। तो आप सभी को पता होगा कि भारत और अमेरिका के बीच जी के F four one four I N six engine को लेकर डील होने वाली है। तो अभी फिलहाल ऐसी रिपोर्ट सामने आ रही है कि जो जी का बेसिक इंजन है यानी कि 98 किलो न्यूटन वाला, उससे भी ज़्यादा पावरफुल इंजन यानी कि 160 किलो न्यूटन इंजन की भारत को ऑफर किया जा सकता है। इसके अलावा इस इंजन को और भी ज़्यादा रिफाइन करके 130 किलोमीटर क्लास के इंजन में भी कन्वर्ट किया जा सकता है। तो इस रिपोर्ट के बारे में पूरे डिटेल से एनालिसिस करेंगे। इसके अलावा जो वीडियो की नेक्स्ट अपडेट है वो नाटो प्लस ग्रुप को लेकर आ रही है और अगर भारत इस ग्रुप में शामिल होता है तो भारत को कौन से फ़ायदे और कौन से नुकसान हो सकते हैं, इसके बारे में भी हम डिटेल से डिस्कशन करेंगे। इसके अलावा वीडियो की तीसरी और आखिरी अपडेट भारतीय वायुसेना को लेकर आ रही है। तभी फिलहाल भारतीय वायुसेना को एक foreign made fifth generation fighter jet की सख्त ज़रूरत है, जिसके बारे में भी हम डिटेल से डिस्कशन करेंगे। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखिएगा। और इसके अलावा अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिसका आंसर मैं अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। फिलहाल आप सभी को पता होगा कि भारत और अमेरिका के बीच एक डिफेंस डील साइन होने वाली है, जिसके तहत भारत में ही टेक्नोलॉजी ट्रांसपोर्ट के थ्रू जेट इंजनों को बनाया जाने वाला है, जिसका नाम है जी का F four one four I N six engine. तो ये जो इंजन है वो basically A M C mark one, TED B F और जो Tejas mark two fighter jet है उसमें लगने वाले हैं। जो जेट इंजन है वो 98 किलो न्यूटन तक की आफ्टर बर्नर थ्रस्ट को प्रोवाइड करवा सकता है। तो ये जो जेट इंजन है वो तेजस मार्क टू और टेड बी एफ के लिए तो सफिशिएंट पावर को प्रोवाइड करवा देगा, पर जो A M C mark one है उसके लिए कहीं ना कहीं यह जो पावर है वो कम पड़ने वाली है, क्योंकि फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट में सुपर क्रूज करने की कैपेबिलिटी होनी ही चाहिए। पर जो A M C mark one होगा उसमें जी का यह जो F four one four I N six engine लगने वाला है, जिसकी वजह से ए एम सी अभी फिलहाल सुपर क्रूज नहीं कर पाएगा। तो ऐसी रिपोर्ट सामने आ रही है कि जो जी के F four one four I N six engine है उसका एक अलग डेरिवेटिव डेवलप किया गया है, जो कि वन हंड्रेड सिक्सटीन किलो न्यूटन तक की थ्रस्ट को प्रोवाइड करवा सकता है। और जी के द्वारा ऐसी रिपोर्ट दी गई है कि अगर भारत चाहे तो यह इंजन भारत में बन सकता है और जी के पास इस इंजन को डेवलप करने के लिए हर एक टेक्नोलॉजी मौजूद है कि अगर भारत चाहेगा तो जो 98 किलो न्यूटन वाला इंजन है उसके बेसलाइन के ऊपर 116 किलो न्यूटन के जेट इंजन को बनाया जा सकता है। और अमेरिका की कंपनी के द्वारा पहले से ही इसके ऊपर रिसर्च भी कर लिया गया है। तो अगर भारत को 116 किलोमीटर का जेट इंजन मिल जाता है तो ए एम सी के लिए भी सफिशिएंट पावर प्रोवाइड करी जा सकती है, जिसकी वजह से जो A M C fighter jet है वो सुपर क्रूज करने की कैपेबिलिटी के साथ आएगा। इसके अलावा बात करें तो 116 किलोन्यूटन वाला जेट इंजन तेजस मार्क टू और टेड बी एफ में लगता है तो डेफिनेटली उनकी जो कैपेबिलिटी है वो और भी ज़्यादा इन्हांस होने वाली है। और इसके अलावा बात करें तो जो जी का F four four I N six engine है यानी कि नाइन्टी एट किलो न्यूटन वाला, वो एक तरह से बेस इंजन है। इसको बेस करके आगे जाके अलग अलग थ्रस्ट क्लास वाले इंजनों को डेवलप किया जा सकता है।
तो अमेरिकी कंपनी जी का दावा है कि इस इंजन को बेस करके 130 किलो न्यूटन क्लास के इंजन को भी डेवलप किया जा सकता है, जो कि भारत के AMCA Mark two fighter jet को भी पावर कर सकता है। तो ओवरऑल बात करें तो भारत को 98 किलो न्यूटन वाले इंजन की जगह 116 किलो न्यूटन क्लास वाले इंजन को प्रीफर करना चाहिए। और इसके अलावा बात करें तो अमेरिका कितनी टेक्नोलॉजी भारत के साथ शेयर करता है, इस चीज़ के ऊपर भी फोकस करना चाहिए कि अमेरिका के द्वारा भारत को इंजन तो प्रोवाइड करवा दिए गए पर टेक्नोलॉजी न दी तो क्या काम का। और अगर टेक्नोलॉजी न मिलती है तो आगे जाके अमेरिका भारत के ऊपर प्रेशर भी क्रिएट कर सकता है। तो भारत को टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र तो लेनी चाहिए, साथ ही साथ आईपी राइट मिले वैसा भी काम करना चाहिए, जिसकी वजह से आगे भारत को कोई बड़ी प्रॉब्लम ना आ सके। जेट इंजनों को लेकर तो आए दिन नए नए रिपोर्ट सामने आते रहते हैं। तो इस चीज़ को लेकर फाइनल फैसला जब हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी अमेरिका की विजिट के ऊपर जाएंगे तब उसके ऊपर कोई फाइनल फैसला आ सकता है। हम वीडियो की नेक्स्ट अपडेट के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं, जो कि foreign fifth generation fighter jet को लेकर आ रही है। तो क्यों भारतीय वायुसेना को अभी फिलहाल एक foreign fifth generation fighter jet की सख्त ज़रूरत है। तो हम अपने एनिमी को देखें, यानी कि चाइना, वो लगातार एक बड़े नंबर में फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट यानी कि जे ट्वेंटी फाइटर जेट को अपनी वायुसेना में इंडक्ट करा है। इसके अलावा बात करें तो चाइना फोर्थ और फोर पॉइंट फाइव जनरेशन के फाइटर जेट तो एक बड़े नंबर में अपनी वायुसेना में इंडक्ट कर रहा है। और इसके कंपैरिजन में हम अपने वायुसेना से पुराने फाइटर जेट को रिटायर कर रहे हैं। और इसके अलावा जो नई नई डिफेंस डील है वो तो अपने टाइम के हिसाब से बहुत ही पीछे चल रही है। और इसके अलावा हमारे वायुसेना में जो तेजस फाइटर जेट है वह भी एक बड़े नंबर में इंडक्ट नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से हमारी वायुसेना को आए दिन बड़ी बड़ी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। और इसके अलावा लगातार फाइटर जेट के क्रैश होते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारी भारतीय वायुसेना की जो स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ है वो लगातार गिर रही है। और एक अनुमान तो ऐसा है कि 2030 तक भारतीय वायुसेना सिर्फ 30 स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ को ही अचीव कर पाएगी। तो चाइना को काउंटर करने के लिए, यानी कि चाइना पाकिस्तान दोनों को काउंटर करने के लिए हमारे पास मिनिमम बयालीस स्क्वाड्रन फाइटर जेट की ज़रूरत है। और जो ये आंकड़ा है वो 2030 तक तो पूरा नहीं होने वाला है, क्योंकि 2030 तक भारतीय वायुसेना सिर्फ तीस स्क्वाड्रन तक ही पहुंच पाएंगी। और इसके अलावा बात करें तो लगातार जो पुराने फाइटर जेट हैं उनको रिटायरमेंट भी दी जा रही है और क्रैश भी हो रहे हैं। और इसके अलावा बात करें तो जो बड़ी बड़ी डिफेंस डील है जैसे कि MRFA डील, उसको लेकर भी कोई बड़ी अपडेट सामने नहीं आ रही है, जिसकी वजह से भारतीय वायुसेना को एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि चाइना के पास already fifth generation fighter jet मौजूद है जो कि भारतीय वायुसेना के ऊपर डोमिनेट भी कर सकता है। और इसके अलावा बात करें तो कई सारे लोग क्या कहेंगे कि हमारे पास रफाल फाइटर जेट मौजूद है, पर उनका जो आंकड़ा है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, जिसकी वजह से रफाल भी बड़ी आसानी से आउट नंबर हो सकता है चाइना के जे ट्वेंटी के सामने, क्योंकि चाइना के द्वारा लगातार इस फाइटर जेट को मॉडर्नाइज भी किया जा रहा है। इसके अलावा बात करें तो हमारी वायुसेना में जो पहला स्वदेशी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट है यानी कि AMCA, वो 2033 तक ही शामिल हो पाएगा। और उसके अलावा बात करें तो इस फाइटर जेट का जो मास प्रोडक्शन है वो 2035 में जाकर शुरू हो सकता है और एक बड़े नंबर में भारतीय वायुसेना में AMCA को शामिल होने में कई और साल लग जाएंगे। तो एक तरह से बात करें तब तक हमारी जो एनिमी की एयरफोर्स है वो एक तरह से बहुत ही बड़ी और विशाल एयरफोर्स बन सकती है, जिसको काउंटर करने के लिए आने वाले टाइम में भारतीय वायुसेना को एक proper foreign fifth generation fighter jet को खरीदना चाहिए। तभी फिलहाल भारतीय वायुसेना के पास दो ऑप्शन अवेलेबल है। फिलहाल भारत के पास फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को लेकर दो ऑप्शन अवेलेबल है। एक है अमेरिका का F35 और दूसरा है रशिया का S U fifty seven Felon. तो भारत रशिया के S U fifty seven Felon को सिलेक्ट करे, इस चीज़ के बहुत ही ज़्यादा कम चांसेस हैं, क्योंकि एफ जी एफ पी वाला इंसिडेंस और इसके अलावा इस फाइटर जेट में वही पुराने एल फोर्टी वन इंजन लगे हुए हैं। इसके अलावा बात करें तो जो F35 fighter jet है वो भारतीय वायुसेना के लिए बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है, क्योंकि इस फाइटर जेट के एवियोनिक्स और सेंसर बहुत ही ज़्यादा एडवांस है और इसके अलावा यह फाइटर जेट कैपेबल है कि यह बड़ी आसानी से चाइना के फाइटर जेट के ऊपर डोमिनेट भी कर सकता है, जिसकी वजह से भारत को F35 को प्रीफर करना चाहिए। और इसके अलावा इस फाइटर जेट को खरीदने के लिए भारत को अमेरिका से बातचीत भी करनी चाहिए, जिसकी वजह से F35 भारतीय वायुसेना को मिल सके। वीडियो की नेक्स्ट अपडेट के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं, जो कि नाटो प्लस ग्रुप को लेकर आ रही है। तो अभी फिलहाल ऐसी रिपोर्ट सामने आ रही है कि अमेरिका भारत को नाटो प्लस ग्रुप में शामिल कर सकता है। तो अगर भारत नाटो प्लस ग्रुप में शामिल होता है तो भारत का जो रूस का रिलेशनशिप है उसमें दरार आ सकती है और जो रूस का रिलेशन है वो चाइना और पाकिस्तान के पक्ष में ज़्यादा झुक सकता है। और इसके अलावा बात करें तो भारत को सबसे बड़ा फ़ायदा चाइना के अगेंस्ट में होगा और मॉडर्न और एडवांस वेपन अमेरिका की ओर से भारत को सप्लाई भी की जा सकती है, जिसकी वजह से बड़ी आसानी से भारत चाइना को काउंटर भी कर सकता है। तो एक तरह से बात करें तो उस ग्रुप में शामिल होने से भारत को कई सारे फ़ायदे और कई सारे नुकसान भी हो सकते हैं। नाटो प्लस वाला एक बहुत ही बड़ा मुद्दा है जिसके ऊपर हम एक डिटेल से वीडियो लाएंगे अगले वीक में। तो वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।